जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम कुलदीप है और स्वागत है आपका अपने चैनल Deeps Education पर। imd 2022 जो waiting list है उसका DV स्टार्ट होने जा रहा है 15 तारीख से, ठीक है। तो कई सारे लोगों के डाउट आ रहे हैं INSTAGRAM पर कि हमें DV में जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए। किसी की रैंक हो सकता है थोड़ी बहुत आगे पीछे हो, तो उन्हें लग रहा है कि हमारा फाइनल सिलेक्शन तो हो नहीं पाएगा, तो हमको DV में जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। तो उस बारे में मैं आपको बता दूं, आपकी रैंक चाहे कुछ भी हो, ठीक है, आपको DV में ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि अभी किसी को नहीं पता कि अभी कितनी जो वैकेंसी है बची हुई है imd में, है ना। जहाँ तक मुझे लगता है कि आपकी वैकेंसी 350 के आसपास वैकेंट है। जब आपका 2022 में, अ, जो 995 वैकेंसी आई थी, तो मुझे लगता है उनमें से अब 350 के आसपास वैकेंसी अभी बची हुई है, ठीक है। मतलब मैं कहूँ 350 के आसपास जो कैंडिडेट है उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है या फिर ज्वाइन करने के बाद डिपार्टमेंट को छोड़ दिया है, ठीक है, इस तरह की बातें हैं। तो 350 के आसपास मुझे लगता है कितनी वैकेंसी अभी बची हुई है, ठीक है। एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन 350 के आसपास वैकेंसी अभी बची हुई है। और आपकी रैंक चाहे कुछ भी हो, कितनी भी आगे हो कितनी पीछे हो, आपको DV में ज़रूर जाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल नहीं पता कि आपका सिलेक्शन हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। इसलिए रिस्क लेना बेकार है कि आप, आप सोचो कि मेरी रैंक तो बाद में है, मेरा तो कुछ हो ही नहीं पाएगा, इसलिए मैं फालतू में जो DV में कराने क्यों जाऊं। तो आपको फिर भी जाना चाहिए जहाँ तक मुझे लगता है। अब दूसरी बात आती है character certificate. बार बार वही क्वेश्चन इतना बताने के बाद भी आप पूछ रहे हो कि character certificate अभी ही देना, DV में देना ज़रूरी है क्या? अभी देना कोई भी ज़रूरी नहीं है। character certificate आप ज्वाइनिंग के टाइम पर भी आप दे सकते हो, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि आपकी रैंक बहुत बाद में है, सिलेक्शन आपका हो सकता है कि नहीं हो, तो मैं तो यही बोलूँगा कि अभी character certificate आप मत बनवाइए। जब आपको लगे कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो चुका है, बराबर प्रॉपर आपको टाइम मिलेगा, उसके बाद ही बनवा लेना, क्योंकि फालतू में अभी बनवाते फिरोगे वो काम कुछ आएगा नहीं आपके। और ऐसी कोई बड़ी चीज़ नहीं है कि क्या हो जाएगा ऐसा बनने के बाद में, है ना। नॉर्मल सी बात है, आराम से बन जाएगा आपका। जिनको लगता है कि मेरा सिलेक्शन श्योर है, हो जाएगा, मुझे पता है चीज़ का, तो वो थोड़े हाथ पैर मार लें सीसी character certificate बनवाने के लिए अभी, वरना आप ज्वाइनिंग के टाइम भी दोगे तब भी आपका आराम से वो एक्सेप्ट होगा। और वो ही नहीं, आपका कोई भी डॉक्यूमेंट हो, कोई भी आपके प्रॉब्लम आती है DV में, तो कोई आपको वहाँ से बाहर निकालने वाला नहीं है कि आपका यह कमी है तो निकल जाओ ये और वो। अब ज्वाइनिंग के टाइम में अगर आपकी कोई भी मार्कशीट सर्टिफिकेट भी कोई भी कम पड़ेगा तब भी आपको ज्वाइनिंग के टाइम पर आप दे सकते हो, ठीक है। तीसरी चीज़ आती है, कुछ लोग कह रहे हैं कि जो ज्वाइनिंग है हमारी नॉर्थ में हो जाएगी क्या, ठीक है। देखो, नॉर्थ में आपकी ज्वाइनिंग होने के बहुत कम चांसेज हैं, क्योंकि पहली बात तो आपने देखा होगा कि इसमें जो इस बार जो आपका प्रेफरेंस फॉर्म तो फिल करवाई नहीं गई थी, सारा अलोकेशन था वो रैंडम हुआ था। हो सकता है किसी की रैंक बहुत अच्छी थी, उसको फिर भी साउथ या फिर नॉर्थ ईस्ट भेज दिया था। किसी की रैंक बहुत बाद थी तब भी उसको यहाँ आसपास, मतलब मैं कहूँ नॉर्थ में दिल्ली वगैरह में रख लिया था। तो समझ गए होंगे ऐसा क्यों होता है। यह सारा खेल चलेगा जुगाड़ पर, साफ साफ बात यह है, यह सारा खेल चलेगा जुगाड़ पर। अगर आपकी अच्छी अप्रोच है, अच्छी जानकारी है, अच्छा लिंक है, तो आपको नॉर्थ में भी पोस्टिंग आपको आराम से मिल जाएगी, कहीं भी घबराने वाली बात नहीं है। नॉर्थ में अभी भी खूब सारी जो वैकेंसी है बची हुई है, ठीक है। तो इसलिए अपने हिसाब से देख लेना कि आप कितना जुगाड़ लगा सकते हो ऊपर तक, ठीक है। और ऊपर तक भी नहीं, वही जो तीन लोग हैं उनसे आपको बात करनी है, आप किस तरह बात करते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यही इन्फॉर्मेशन थी, यही बातें थी हमारे बीच। अगर आपको लगता है कि आपका कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ FACEBOOK, INSTAGRAM और TELEGRAM की लिंक है वो भी नीचे कमेंट बॉक्स पिन कर दी गई है, वहाँ जाकर भी आप मैसेज कर सकते हैं। बाकी अपना ध्यान रखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे की जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो आप तक पहुँचती रहेगी। Thank you. जय हिंद, जय भारत।